हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। आज की वीडियो में हम संस्कृत में अवकाश के लिए आवेदन पत्र की स्टडी करेंगे। आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो भी न्यू अपकमिंग वीडियोस आए उनके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। देखिए, जो भी आपके लिए महत्वपूर्ण निबंध थे संस्कृत में, उन पर भी हमने वीडियोस बनाई हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, उन वीडियोस को आप जाकर देख सकते हैं। और जो भी आपके class 10th के संस्कृत में एक वाक्यन और एक पदेन महत्वपूर्ण प्रश्न है, उन पर भी हमने वीडियोस बनाई हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उन वीडियोस का लिंक भी मिल जाएगा, जाकर आप देख सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप कोई भी आवेदन पत्र लिखें, आपको तीन चीज़ों का ध्यान रखना होता है। आपको क्वेश्चन को बहुत केयरफुल तरीके से रीड करना होता है और ये तीन चीज़ें देखनी होती हैं। सबसे पहले आपको विद्यालय का नाम दिया हुआ है या नहीं, ये आपको देखना है प्रश्न में। दूसरा, आपको स्टूडेंट का नाम दिया है या नहीं, विद्यार्थी का नाम दिया है या नहीं दिया है। थर्ड है कि आपको कितने दिन के लिए अवकाश लिखना है। पहला, आपको विद्यालय का नाम मेंशन है कि नहीं। दूसरा, आपको स्टूडेंट का नाम मेंशन है या नहीं। और थर्ड नंबर पे आपको कितने दिनों के लिए अवकाश लिखना है। अगर प्रश्न में ये सारी चीज़ें मेंशन है तो आप अपने, हमें अपने एप्लीकेशन में लिखनी होती हैं। अगर नहीं है मेंशन तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम हेडिंग डाल देते हैं, आपका सार्थम प्रार्थना पत्रम। देखिए, संस्कृत में आप लिखेंगे तो सिर्फ आपको इतनी हेडिंग डालना है, ये वाली नहीं डालना, ठीक है। उसके बाद स्टार्ट करते हैं हम। सेवायाम माननीय प्राचार्य महोदय, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय उज्जैन नगरम, मध्य प्रदेश। देखिए, अगर आपको प्रश्न में मेंशन होता कि स्कूल का नाम और कहाँ है स्कूल, तो वो आपको सारी चीज़ें यहाँ पर लिख देनी होती हैं। अगर नहीं होता है ऐसा क्वेश्चन में तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, आप अपने स्कूल का नाम भी लिख सकते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है आपका सार्थम प्रार्थना पत्रम, उसके बाद सेवायाम, फिर माननीय प्राचार्य महोदय, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय उज्जैन नगरम, मध्य प्रदेश। देखिए, ये चीज़ें एड्रेस आप अगर क्वेश्चन में मेंशन है तो आपको बोल लिखना है यहाँ पर, अगर नहीं है मेंशन तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। ये छोटी छोटी बातों को आपको याद रखना है। उसके बाद विषय, विषय क्या है, आपका सार्थम प्रार्थना पत्रम, अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। विषय हमारा क्या है, अवकाशार्थम प्रार्थना पत्रम, अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। महोदय, सविनयम निवेदनम अस्ति अद अहम अद सहसा ज्वर ज्वर पीड़ितो अस्मि। आपसे विनम्रता पूर्वक निवेदन है कि मैं ज्वर पीड़ित हूँ, यानी कि बुखार से पीड़ित हूँ। सविनयम निवेदनम अस्ति यद अहम अध सहसा ज्वर पीड़ितो अस्मि। आपसे विनम्रता पूर्वक पूर्वक निवेदन है कि मैं ज्वर पीड़ित यानी कि बुखार से पीड़ित हूँ। अतः विद्यालयम आगंतुम असमर्थो अस्मि, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, मैं विद्यालय नहीं आ पाऊँगा क्योंकि मैं बुखार से पीड़ित हूँ। उसके बाद कृपया पंच दिवसानाम, देखिए अगर प्रश्न में आपको लिखना है कि पाँच दिनों के लिए लिखना है तो आप पाँच दिन लिख दोगे, अगर सात दिन, दस दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन तो आपको वो लिख देना है। कृपया पंच दिवसानाम, अगर सात होता तो सब दिवसानाम लिख देते। अवकाशम स्वीकुर्वन्तु, तो आपसे निवेदन है कि आप पाँच दिनों के लिए मुझे अवकाश प्रदान करें। इतना होगा हमारा। उसके बाद आपको दिनांक लिखनी होती है। देखिए दिनांक आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, यहाँ मैंने लिखी नहीं इसलिए आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। जिस दिन आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उससे एक दो दिन पहले की भी आप डेट यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद भवदीया शिष्या, देखिए अगर आप गर्ल के लिए लिख रहे हैं तो आप शिष्या लिखेंगे, अगर आप बॉय के लिए लिख रहे हैं तो शिष्य लिखेंगे। भवदीया शिष्या कविता दसवीं। तो ये हमारा यहाँ पर एप्लीकेशन हो गया कंप्लीट। फिर से एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले हमें देखना होता है क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से। क्वेश्चन में आपको तीन चीज़ें देखनी होती हैं। सबसे पहले आपको विद्यालय का नाम मेंशन है या नहीं, दूसरे नंबर पे आपको स्टूडेंट का नाम मेंशन है या नहीं, और तीसरे नंबर पे आपको ये मेंशन है कि नहीं कि कितने दिनों के लिए आपको लिखना है। ये चीज़ें अगर मेंशन है तो आप अपने एप्लीकेशन में आपको लिखनी होती हैं, अगर नहीं मेंशन तो आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं। उसके बाद स्टार्ट करते हैं अवकाशार्थम प्रार्थना पत्रम, अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र सेवायाम माननीय प्रचार महोदय, शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय उज्जैन नगरम मध्य प्रदेश। देखिए अगर क्वेश्चन में मेंशन होता आपको एड्रेस तो आप वो लिख देते, अगर नहीं है तो हम अपने मन से लिख सकते हैं। उसके बाद विषय अवकाशार्थम प्रार्थना पत्रम, विषय हमारा क्या है, अवकाश के लिए प्रार्थना पत्र। महोदय सभी नयम निवेदनम अस्ति अद अहम अद सहसा ज्वर पीड़ितो अस्मि। आपसे विनम्रता पूर्वक निवेदन है कि मैं ज्वर पीड़ित यानी कि बुखार से पीड़ित हूँ। अतः विद्यालय आगंतुम असमर्थो अस्मि, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ हूँ, विद्यालय नहीं आ सकता। कृपया पंच दिवसानाम, देखिए अगर प्रश्न में मेंशन होता कि पाँच दिन, सात दिन, बारह दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, तो वो आपको लिखना होता है। तो कृपया पंच दिवसानाम अवकाशम स्वीकुर्वन्तु, कृपया आप पाँच दिनों का मुझे अवकाश प्रदान करें। उसके बाद दिनांक, दिनांक आप अपने मन से लिख सकते हैं, आप एग्जाम दे रहे हैं उससे एक दो दिन पहले की लिख सकते हैं। उसके बाद भवदीय शिष्या, अगर आप लड़के के लिए लिखते तो आप भवदीय शिष्य लिखते, अगर आप गर्ल के लिए लिख रहे हैं तो आप भवदीय शिष्या लिखेंगे। इतना होगा हमारा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।